नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं दो रंग का एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन लाई हूँ, जिसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं, चाहे gents sweater में, ladies sweater में, बच्चों के sweater में, चाहे किसी भी मनपसंद प्रोजेक्ट में, cap में, सॉक्स में, शूज़ में, किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें ऑड नंबर में कोई भी फंदे चाहिए, यानी जो दो से न कटते हों। तो मैंने 21 फंदे डाल रखे हैं और पहली लाइन में सभी फंदे सीधे बना लेंगे। तो ये हमारा बेस लाइन तैयार हो गया। अब हम रॉन्ग साइड में हैं, तो यहाँ पे हम अपना सेकेंडरी कलर अटैच कर लेंगे और पहला फंदा ऐसे स्लिप करेंगे और नेक्स्ट फंदा उल्टा, अगला फंदा स्लिप करेंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा, अगला फंदा स्लिप, स्लिप करेंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा। तो इन्हीं दोनों फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। एक फंदा स्लिप करना है और अगले फंदे को उल्टा बुन लेना है। एक फंदे को स्लिप करना है, अगले फंदे को उल्टा बुन लेना है। चूँकि हमने ऑड नंबर में फंदे लिए हैं, इसलिए देखिए हमारा पहला फंदा हमने स्लिप किया तो लास्ट फंदा भी हमारा स्लिप पे ही आएगा। अब ये डिज़ाइन का दूसरा लाइन है, तो दूसरे लाइन में ये स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे और दूसरे फंदे को ऊन अपनी ओर करेंगे और इसे हम उल्टा बुन लेंगे। उन दूसरी ओर करेंगे, स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे और ये जो बुना हुआ फंदा है इसे हम उल्टा बुन लेंगे। उन दूसरी ओर करेंगे, स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे, उन अपनी ओर करेंगे, बुना हुआ फंदा उल्टा। उन दूसरी ओर स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे, उन अपनी ओर बुना हुआ फंदा उल्टा। तो इन्हीं दोनों फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। बुने हुए फंदे को उल्टा बुनना है और स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करते जाना है और लास्ट में स्लिप किया हुआ फंदा आया, इसे हम स्लिप कर लेंगे। अब ये डिज़ाइन का थर्ड रो है और रॉन्ग साइड। तो अब हम अपने प्राइमरी कलर से सभी फंदे उल्टे बुन लेंगे। तीसरी लाइन में रॉन्ग साइड से सभी फंदे प्राइमरी कलर के उनसे उल्टे।
तीसरी लाइन में हमने प्राइमरी कलर के ऊन से सभी फंदे उल्टे बुन लिए और ये डिज़ाइन का चौथा लाइन है और सामने से। तो अब हम पहला फंदा ये एज स्टिच है, इसे स्लिप करेंगे। नेक्स्ट फंदा इसे हम सीधा बुनेंगे और ये फंदा देखिए, इसे हमें ये जो सीधा फंदा दिखाई दे रहा है, यानी जो सिलाई पे है उसमें नहीं बल्कि उसके नीचे ये जो छेद दिखाई दे रहा है इसमें ऐसे सिलाई डालेंगे और एक सीधा फंदा बना लेंगे। नेक्स्ट फंदा सीधा, अगला फंदा सीधा बुनना है, लेकिन सिलाई वाले फंदे में न बुन के ये जो छेद दिखाई दे रहा है देखिए इसमें हमें सिलाई डालना है और सीधा बुन लेना है। अगला फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदा हमें सिलाई में न डाल के ये जो छेद दिख रहा है देखिए ये जो छेद दिख रहा है इसमें हमें डालना है। यहाँ पे ऐसे डाला और एक सीधा फंदा बना लिया, फंदा उतार लेंगे। नेक्स्ट फंदा सीधा, अगला फंदा सीधा बुनेंगे, लेकिन एक लाइन नीचे से सिलाई डालेंगे और तब सीधा बुनेंगे। अगला फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदा एक लाइन नीचे से सीधा, अगला फंदा सीधा। देखिए नेक्स्ट फंदा ये जो हम हमको छेद दिखाई दे रहा है इसमें सिलाई डालेंगे और सीधा बना लेंगे। अगला फंदा सीधा, यानी दूसरे रंग वाले फंदे सीधे बनेंगे और जो बेस कलर वाले फंदे हैं उनमें एक लाइन नीचे से देखिए ऐसे सिलाई डालेंगे, सीधा बनाएंगे। अगला फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदा एक लाइन नीचे से सीधा, अगला फंदा सीधा और लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम सीधा बना लेंगे। अब ये हमारा डिज़ाइन का पांचवा लाइन है और wrong side, design wrong side से शुरू होती है, तो ये डिज़ाइन का पांचवा लाइन है और रॉन्ग साइड। अब हम यहाँ से अपना पहला लाइन फिर से शुरू करेंगे, यानी पहला फंदा स्लिप करेंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा, फिर स्लिप किया, फिर उल्टा। इन्हीं दोनों फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। एक फंदा स्लिप करना है, नेक्स्ट फंदा उल्टा, फिर स्लिप, फिर उल्टा, फिर स्लिप, फिर उल्टा, लास्ट फंदा स्लिप। और अब डिज़ाइन का दूसरा लाइन और सामने से तो स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे और बुना हुआ फंदा उल्टा बुन लेंगे। उन दूसरी ओर करेंगे, स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे, उन अपनी ओर करेंगे और ये जो फंदा दूसरे सेकेंडरी कलर वाला फंदा है इसे हम उल्टा बुन लेंगे। उन दूसरी ओर करेंगे, स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे और उन अपनी ओर करेंगे और ये बुना हुआ फंदा इसे हम उल्टा बुन लेंगे। उन दूसरी ओर स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे, उन अपनी ओर बुना हुआ फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे, उन अपनी ओर बुना हुआ फंदा उल्टा। इन्हीं दोनों फंदों को पूरी लाइन में दोहराना है। स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करना है और बुने हुए फंदे को उल्टा बुनना है। डिज़ाइन का थर्ड लाइन और रॉन्ग साइड तीसरी लाइन में बेस कलर से सभी फंदे उल्टे और डिज़ाइन का चौथा लाइन और सामने से तो पहला फंदा स्लिप करेंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा और अगला फंदा एक लाइन नीचे से सिलाई डाल के और तब सीधा, नेक्स्ट फंदा सीधा, अगला फंदा एक लाइन नीचे से सिलाई डालेंगे और तब सीधा बनाएंगे, अगला फंदा सीधा। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे हमें इस यहाँ सिलाई वाले फंदे में न डाल के उसके एक फंदे नीचे, एक लाइन नीचे ये जो छेद दिखाई दे रहा है इसमें सिलाई डालेंगे और सीधा फंदा बना लेंगे। नेक्स्ट फंदा सीधा, अगला फंदा एक लाइन नीचे सिलाई डाल के तब सीधा। देखिए कितना खूबसूरत सा pattern बनता चला जा रहा है। चार लाइन का ये design है। एक रंग के ऊन से दो लाइन बनाने के बाद अगला दो लाइन दूसरे रंग के ऊन से बनाया जा रहा है। इन्हीं चारों लाइनों को हमें दोहराना है और एक खूबसूरत सा pattern बनता चला जा रहा है। तो मैं थोड़ा सा बना के आपको दिखाती हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बनके तैयार है। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। डिज़ाइन आपके सामने है। यदि आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, डिज़ाइन को अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।